आप देख रहे हैं लाइव सेवन।
नमस्कार, लाइव सेवन विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। विशेष में आज हम चर्चा करेंगे भगवा में सीता। राम जी की सीता तो भगवा में थी ही, लेकिन आज झारखंड की सीता यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा की सीता भी भगवा में हो गई है। जी हां, गुरुजी शिबू सोरेन की बड़ी पुत्रवधू सीता सोरेन ने झारखंड मुक्ति मोर्चा को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी पार्टी ज्वाइन कर ली है। दिल्ली में उन्होंने आ, पार्टी की सदस्यता ली, भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली। भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री और रा, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, साथ ही साथ झारखंड के प्रभारी भी और बिहार के प्रभारी, दोनों ने मिलकर सीता सोरेन को भाजपा में शामिल कराया। और इसके बाद ही कह सकते हैं झारखंड की राजनीति में खास करके झारखंड मुक्ति मोर्चा के भीतर एक भूचाल सा आ गया है। इसे यूं कहें कि झारखंड मुक्ति मोर्चा को करारा झटका लगा है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। इसके कई राजनीतिक मायने भी निकलेंगे। क्या कुछ है कहानी इसके भीतर की, आखिर क्यों सीता सोरेन अचानक से भाजपा में चली गई, या फिर ये अचानक हुआ है या इसका प्लेटफॉर्म बहुत पहले से तैयार हो रहा था। इस सारे चीजों की दर परत दर परत कहानी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन आज जो चर्चा हो रही है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा की कल्पना से परे निकल गई सीता। जी हां, कल्पना सोरेन। जब कल्पना सोरेन की एंट्री राजनीति में होती है गिरिडीह से, गिरिडीह में पार्टी का स्थापना दिवस था और उस दिन पहली मर्तबा वो मंच पर जाती हैं, खुले मंच पर पब्लिक के बीच में जाती हैं, कार्यकर्ताओं के बीच में जाती हैं। और उसके बाद ये कहा जाने लगा कि झारखंड मुक्ति मोर्चा की कल्पना है कल्पना सोरेन, लेकिन उस कल्पना से परे निकल गई सीता सोरेन। कोई सोचा भी नहीं था कि अचानक से दिन में 10 बजे वो उनका पत्र जाएगा गुरुजी के नाम से, और उसके बाद विधानसभा अध्यक्ष को एक घंटे के बाद पत्र जाएगा विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा देने का, और दिन के 2 बजे वो भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर लेंगी। और इतना ही नहीं, सदस्यता ही ग्रहण नहीं किया, कई चीजें, कई बातें उन्होंने कही है। पहले मैं आपको दिखाता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण करने के बाद सीता सोरेन ने मीडिया के सामने क्या कहा।
आज के इस मंच में उपस्थित हमारे झारखंड प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी, विनोद तावड़े जी, संजय मयूसी एवं सभी पत्रकार बंधुओं, आज हम झारखंड मुक्ति मोर्चा के महापरिवार को छोड़ करके यशस्वी प्रधानमंत्री NARENDRA MODI जी के विशाल परिवार में आज हम शामिल हो रहे हैं। और जिस तरह से NARENDRA MODI जी का सोच पूरे भारत में और पूरे विश्व में जो हम सबको देखने के लिए मिल रहा है, आए दिन विकास का कार्य हो रहा है और सभी टीम जेपी नड्डा जी, गृह मंत्री अमित शाह जी, देवेंद्र फडणवीस जी, दिन रात सभी मिलकर के लगे हुए हैं कि हमारे इंडिया का विकास कैसे हो। इसी दृष्टिकोण को देखते हुए हम लोग आज चुनाव के दिनों में पहुंचे हैं और पूरा इंडिया से हमें सूचना मिल रही है कि लोग जो कैंडिडेट है भारतीय जनता पार्टी के ऊपर पूरे तरह से विश्वास रखते हुए इस महापरिवार में, मोदी जी के महापरिवार में आस्था और विश्वास को देखते हुए सभी कोई इस परिवार में जुड़ रहे हैं। और मैंने भी कई संघर्ष किए झारखंड में। चौदह साल झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी में रही। मेरे ससुर जी शिबू सोरेन जी, मेरे स्वर्गीय पति दुर्गा सोरेन जी, उनके अगुवाई में झारखंड अलग राज्य बना। और उनका सपना था कि झारखंड को किस तरह से विकसित राज्य बनाया जाए। कई मेहनत किए मेरे स्वर्गीय पति ने, संगठन बनाए, जल जंगल जमीन की रक्षा करने के लिए लड़ाई लड़ी, लेकिन उनकी लड़ाई अधूरी ही रह गई।
इस बीच में क्योंकि जब मेरे स्वर्गीय पति जिंदा थे, उनका कहना भी था कि मैं राजनीति में आऊं, एमएलए बनूं और झारखंड का नेतृत्व करूं, लेकिन उनका सपना सपना ही रह गया। और उनके सपने को पूरा करने के लिए मैं झारखंड मुक्ति मोर्चा में विधायक रही। लेकिन कहीं ना कहीं इतने साल गुजारने के बाद भी जिस मुकाम तक हमें पहुंचनी चाहिए थी, क्योंकि 24 साल झारखंड अलग राज्य बन के हुआ और अलग राज्य की लड़ाई में कई लोगों ने अपनी कुर्बानी दी थी। वहाँ के जल जंगल के जमीन की रक्षा करने के लिए आदिवासी बहुल क्षेत्र है, आदिवासियों का विकास कैसे हो, लेकिन आज तक उपेक्षित ही रहा। वहाँ कई खनिज पदार्थ है, देश का 40% खनिज वहाँ मिलता है और इसके बावजूद भी लोग वहाँ पर भटक रहे हैं, नौकरी के लिए पलायन कर रहे हैं बाहर। तो इन सब चीज अभी वहाँ के पब्लिक चाहते हैं कि बदलाव कैसे हो। और मेरा भी यही मानना है कि क्योंकि इतनी मेरे पति का योगदान रहा झारखंड अलग राज्य को बनाने में, और आज के डेट भी को भी हम जब तक देख रहे हैं झारखंड विकास से कोसों दूर है। तो ऐसे में मुझे मोदी जी का परिवार महापरिवार में आना पड़ा, क्योंकि हमको झारखंड को बचाना है, झारखंड के वासियों को, झारखंडियों को न्याय दिलाना है। यही एक बड़ा मकसद है जो कि आज मैं इस परिवार में शामिल हुई। और मोदी जी का जो सोच है वो सोच झारखंड में भी आप पूरी तरह से सब मिल करके हम लोग काम करेंगे। और जो भी सोच रहा मेरे स्वर्गीय पति दुर्गा सोरेन जी का, वो सपना अब जल्द ही जल्द पूरा होगा, हमको इस तरह का उम्मीद है। तो मैं आज बहुत खुशी और गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ कि एक बहुत बड़ी मकसद और बहुत बड़ी लड़ाई के लिए और जीत का भरोसा जरूर है, क्योंकि जब हम मोदी जी के परिवार में शामिल हुए हैं तो हमारी मकसद जो है झारखंड को बचाने का, झारखंड को झुकाएंगे नहीं, झारखंड को बचाएंगे, इसके लिए हम भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं। और आने वाले दिनों में हमारी जीत, हमारी जो लोकसभा के चौदह सीट है, सभी चौदह सीटों में कमल खिलेगा, ये मैं आप सबों से वादा करती हूँ। सबको जोहार, जय हिंद, जय झारखंड।
सीता सोरेन ने क्या कहा? पहली पंक्ति क्या थी? झारखंड मुक्ति मोर्चा के महापरिवार को छोड़कर प्रधानमंत्री NARENDRA MODI के विशाल परिवार में शामिल हो रही हूं। और आखिरी लाइन क्या था? आखिरी लाइन था, झारखंड झुकेगा नहीं, झारखंड आगे बढ़ेगा। यानी जो झारखंड झुकेगा नहीं, वो चीज जो टैग लाइन लगाया गया था झारखंड मुक्ति मोर्चा के द्वारा, झुकेगा नहीं झारखंड, उसकी भी काट इन्होंने अपने वक्तव्य में कर दी कि झारखंड आगे बढ़ेगा, झारखंड को झुकने नहीं देंगे, झारखंड आगे बढ़ेगा। और उसके अलावा देखिए आप क्या क्या कहा उन्होंने, झारखंड वासियों को न्याय नहीं मिल रहा था। उनके पति ने जो सपना देखा था झारखंड के लोगों को न्याय को लेकर, वो सपना साकार होता नहीं दिख रहा है। जल जंगल जमीन की जो बातें होती थी वो चीजें सही रूप से लोगों को नहीं मिल पा रही है, लोगों, लोग अभी भी ठगे जा रहे हैं। यानी कहीं ना कहीं जो भी बातें सामने आ रही है उन सारे चीजों में अगर आप देखेंगे तो जो कहा जाता है कि जब पारिवारिक कलह सतह पर आती है तो कई चीजें परत दर परत खुलते जाती है और वही चीज अब देखने को मिल रहा है। आपको मैं बताता हूं कि गुरुजी को जो इस्तीफा भेजा है सीता सोरेन ने, उसमें उन्होंने क्या लिखा है और उसमें कई चीजें साफ हो जाएंगी। उनके जो पत्र है उसमें कई चीजें साफ हो जाएंगी। उसमें लिखा है, आदरणीय गुरुजी बाबा, केंद्रीय अध्यक्ष झारखंड मुक्ति मोर्चा, मैं सीता सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा की केंद्रीय महासचिव एवं सक्रिय सदस्य वर्तमान विधायक हूं। आपके समक्ष अत्यंत दुखी हृदय के साथ अपना इस्तीफा प्रस्तुत कर रही हूं। मेरे स्वर्गीय पति श्री दुर्गा सोरेन, जो कि झारखंड आंदोलन के अग्रणी योद्धा और महान क्रांतिकारी थे, के निधन के बाद से ही मैं और मेरा परिवार लगातार उपेक्षा का शिकार रहे हैं। पार्टी और परिवार के सदस्यों द्वारा हमें अलग थलग किया गया है, जो कि मेरे लिए अत्यंत पीड़ादायक रहा है। मैंने उम्मीद की थी कि समय के साथ स्थितियां सुधरेंगी, परंतु दुर्भाग्यवश ऐसा नहीं हुआ। झारखंड मुक्ति मोर्चा, जिसे मेरे स्वर्गीय पति ने अपने त्याग, समर्पण और नेतृत्व क्षमता के बल पर एक महान पार्टी बनाया था, आज वह पार्टी नहीं रही। मुझे यह देखकर गहरा दुख होता है कि पार्टी अब उन लोगों के हाथों में चली गई है जिनके दृष्टिकोण और उद्देश्य हमारे मूल्यों और आदर्शों से मेल नहीं खाते। ये गौर करने वाली लाइन है इनके द्वारा। सीधे तौर पर जो पार्टी के ऊपर जो इन्होंने करारा प्रहार किया है वो आप फिर से मैं आपको बताता हूं।
कि मुझे यह देखकर गहरा दुख होता है कि पार्टी अब उन लोगों के हाथों में चली गई है जिनके दृष्टिकोण और उद्देश्य हमारे मूल्यों और आदर्शों से मेल नहीं खाते। श्री शिबू सोरेन गुरुजी बाबा के अथक प्रयासों के बावजूद जिन्होंने हम सभी को एकजुट रखने के लिए कठिन परिश्रम किया, अफसोस है कि उनके प्रयास भी विफल रहे। मुझे हाल ही में यह ज्ञात हुआ है कि मेरे और मेरे परिवार के खिलाफ भी एक गहरी साजिश रची जा रही है। यानी इनके और इनके परिवार, यानी इनकी दो पुत्रियां हैं, राजश्री सोरेन, जयश्री सोरेन, इनके ऊपर भी गहरी साजिश रची जा रही है, ऐसा आरोप उन्होंने पत्र के माध्यम से लगाया है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मैं अत्यंत दुखी हूं, मैंने यह दृढ़ निश्चय किया है कि मुझे झारखंड मुक्ति मोर्चा और इस परिवार को छोड़ना होगा। अतः मैं अपनी प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे रही हूं और आपसे निवेदन करती हूं कि मेरे इस्तीफे को स्वीकार किया जाए। मैं आपका और पार्टी का हमेशा आभारी रहूंगी और मेरी शुभकामनाएं सदैव आपके साथ रहेंगी। ये तो एक बातें हुई। आपने इस पत्र में सुना, मैंने जो पत्र लिखा था सीता सोरेन ने उस पत्र को आपके समक्ष रखा। इसके अलावा भी मैं रखता हूं कि जो उन्होंने पार्टी ज्वाइन करने के बाद जो बयान दिया था उसमें क्या लाइन था। भाजपा कार्यालय के बाहर जो उन्होंने बयान दिया था उसमें कहा था, PM मोदी के नेतृत्व में देश का तेजी से विकास हो रहा है, इसी कारण आज मैं bjp में शामिल हो रही हूं। चौदह वर्षों तक झामुमो रहने के बाद भी कई सपने अधूरे रह गए। अलग झारखंड राज्य बनाने में उनके पति दुर्गा सोरेन का बड़ा योगदान रहा। वे झारखंड को विकसित राज्य के रूप में देखना चाहते थे, लेकिन वह सपना अभी अधूरा है, इसलिए उन्होंने bjp में शामिल होने का फैसला लिया। बड़ा मकसद और बड़ी लड़ाई के लिए bjp में शामिल हो रही हूँ, ये सीता सोरेन का वक्तव्य था। अब आपको मैं वो भी चीज बताता हूं कि जिस समय हेमंत सोरेन की गिरा, को गिरफ्तार करने गिरफ्तारी की तलवार लटक गई थी और 29 जनवरी के बाद जिस तरह से ये सीन बन रहा था कि कल्पना सोरेन को झारखंड की कमान दी जाए, और उस समय इसके विरोध में सीता सोरेन ने क्या वक्तव्य दिए थे वो भी मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। उस वक्तव्य को मैं बताता हूं उन्होंने क्या वक्तव्य दिया था। कब तक चुप रहूंगी, कब तक सहूंगी। झारखंड में छिड़े सियासी घमासान के बीच झारखंड झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन की बड़ी बहू सजामा विधायक सीता सोरेन ने स्पष्ट कर दिया है कि अगर उनके देवर हेमंत सोरेन अपनी पत्नी कल्पना सोरेन को मुख्यमंत्री बनाते हैं तो वह उस फैसले को स्वीकार नहीं करेंगी। और ये चीजें उन्होंने साथ ही साथ उन्होंने अपने संघर्षों की कहानी भी उस समय बयां की थी जब मीडिया से उन्होंने बात किया था। तो उन्होंने कहा था उस समय कि इस पार्टी को खड़ा करने के लिए बाबा शिबू सोरेन के साथ उनके दिवंगत दिवंगत पति दुर्गा सोरेन ने कंधा में कंधा मिलाकर काम किया। उनके इस संघर्ष में मैं हमेशा उनके साथ खड़ी रही। सीता सोरेन ने कहा कि दो छोटी बच्चियों को मैंने कितनी तकलीफों से पाला है यह मैं ही जानती हूँ। इसी बीच मेरे पति दुर्गा सोरेन चल बसे। उस हालत में मैंने न जा, जाने कितने त्याग किए, लेकिन अब चुप नहीं रहूंगी।
उन्होंने यह भी कहा था उस समय, हक क्यों नहीं मांगूंगी, अगर देवरानी KALPANA SOREN को सीएम बनाया जाएगा तो क्या हमारी उपेक्षा नहीं होगी? इससे क्या हमारे दिवंगत पति के संघर्षों की उपेक्षा नहीं होगी? मैं इस घर की बड़ी बहू हूं और इस पर मेरा हक बनता है। सीता सोरेन ने यह भी कहा था कि अगर मैं राजनीति में नहीं रहती तो कभी हक नहीं जताती। 2019 के चुनाव में मुझे लगा था कि सम्मान मिलेगा, लेकिन नहीं मिला। हेमंत सोरेन सीएम बने तो मैंने उस फैसले को स्वीकार कर लिया, लेकिन उनकी पत्नी को सीएम, सीएम, सीएम स्वीकार नहीं करूंगी। देवरानी KALPANA SOREN भी राजनीति में नहीं है, इसलिए उनका, उनका हक नहीं बनता है। साफ तौर पर कहा था कि KALPANA SOREN राजनीति में नहीं है, इसलिए उनका हक नहीं बनता है। सीता सोरेन ने यह भी कहा था, राजा को राजा की तरह व्यवहार करना चाहिए। उन्होंने हेमंत सोरेन पर यह कटाक्ष किया था कि राजा को राजा की तरह व्यवहार करना चाहिए। मेरी बेटियां बड़ी हो गई हैं, लेकिन उनकी शादी की चिंता तक नहीं है किसी को। अगर हेमंत सोरेन को अपने बड़े भाई की बेटी से प्यार है तो पिता के तौर पर उसे आशीर्वाद दे, उनको मुख्यमंत्री बनाए, तब जाकर झारखंड के लोग समझेंगे कि इंसाफ हुआ है। गुरुजी की बड़ी बहू सीता सोरेन ने यहां तक कहा था उस समय, मैंने इतनी लड़ाइयां लड़ी हैं कि मेरी आदत पड़ गई है, मैं किसी से डरती नहीं, अब रुकूंगी नहीं उनसे। और साथ ही साथ कहा कि जब उनसे यह सवाल किया गया था मीडिया के द्वारा कि आपके साथ कितने विधायक हैं जो आप इस तेवर में बात कर रही हैं, तो उस समय उन्होंने कहा था परिस्थिति, आ, उन्होंने ये कहा था कि आ, बहुत से ऐसे विधायक हैं जो दिल से मेरे सपोर्ट में हैं, लेकिन ऐसी परिस्थिति बना दी गई है कि वे खुलकर सामने नहीं आ पाते हैं। इसलिए मौजूदा हालत में अगर हेमंत सोरेन ने अपनी पत्नी KALPANA SOREN को सीएम प्रोजेक्ट करेंगे तो मैं किसी भी हालत में सपोर्ट नहीं करूंगी। अंत में उन्होंने कहा कि कब तक सेक्रीफाइस करूंगी, और ये बातें आज भी उन्होंने कही है कि कब तक सेक्रीफाइस करूंगी। तो आखिर अंदर की कहानी क्या है, ये परत दर परत मैंने कहा था आपको, परत दर परत परत अंदर की कहानी बताऊंगा। आखिर सीता सोरेन जो है गुरुजी की सीता के घर से नि-, गुरुजी के घर से निकलकर भाजपा के आंगन में चली गई है, तो आखिर वजह क्या होगी? ऐसे ही कोई नहीं जाता है। 2009 में पहली मर्तबा विधायक बनी और विधायक बनने के बाद उस समय से लगातार विधायक हैं। दो दो मर्तबा सरकार बनी, हेमंत सोरेन की सरकार पहले भी बनी 2013 में और फिर 2019 में सरकार बनी। 2013 में भी सीता सोरेन विधायक थी, कोई जगह नहीं मिला। उस समय कहा गया गठबंधन है, congress पार्टी है, rjd है, झारखंड मुक्ति मोर्चा है, नहीं हो पाएगा। 2019 में सरकार बनी। 2019 में भी उम्मीद थी सीता सोरेन को, उनको मुक-, सरकार में कोई सम्मान मिलेगा, मंत्री पद मिलेगा, नहीं मिला। लेकिन वो टीस, वो टीस हमेशा वो विधानसभा में बयान करती थी और एक मुखर विधायक के रूप में उन्होंने अपनी पहचान 2019 के कार्यकाल में बनाई, जब उन्होंने आम्रपाली में जो घोटाले हो रहे थे, कोयला के जो अवैध उत्खनन हो रहे थे या कोयला की जो अवैध रैक जो जा रहे थे, वहां से ट्रक पे जो लोड होके जा रहे थे, उसका मामला उठाया था, धनबाद का मामला उठाया था, साथ ही साथ मामला उठाया था दुमका में जो बालू की जो है सो अवैध ये हो रही थी, बालू की अवैध ढुलाई हो रही थी, उसका भी मामला उठाया था उन्होंने। और उस समय मुखर होकर के विधानसभा के द्वार पर उन्होंने धरना भी दिया था इन मामलों को लेकर, और इसके बाद भी जो है सो इनको इग्नोर किया गया था। और ये मैं नहीं कह रहा, ये खुद सीता सोरेन कह रही हैं कि लगातार उनको इग्नोर किया गया, अब बर्दाश्त सीमा बाहर हो गई है। और सबसे बड़ी बात तब हुई जब छोटी बहू को ऊपर उठाने की प्रयास उठा, उठाने का प्रयास किया गया और उसके बाद इनको फिर से वहीं का वहीं छोड़ दिया गया, तब इनको दुख हुआ। ये चीजें ऐसे ही नहीं सामने आई हैं। ये ऐसा नहीं है कि भाजपा में आज तय हुआ और कल वो आज कल तय हुआ और आज वो भाजपा ज्वाइन कर ली हैं। इनकी दोनों पुत्रियों ने, जयश्री सोरेन और राजश्री सोरेन, दोनों ने जो है दुर्गा सोरेन सेना का गठन किया था। और दुर्गा सोरेन सेना में कई कद्दावर झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेताओं का भी समर्थन था। विधायक आवास हॉल में जब दुर्गा सोरेन सेना की पहली बैठक होती है, उस भीड़ को देख करके लगा था कि फिर से जो है सो एक उलगुलान होने जा रहा है। और ये उलगुलान दुर्गा सोरेन जी जो काफी झारखंड बड़े आंदोलनकारी झारखंड के थे और उन्होंने झारखंड निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान की थी, इसको कोई भुला नहीं सकता है। और उनकी पत्नी का जब ये व्यथा सामने आता है, उनकी पुत्रियों की जब व्यथा सामने आती है, तब समझ में आता है कि आखिर परिवार में कलह एक दिन का नहीं, लंबे अरसे से चला आ रहा था। और कई वर्षों से सीता सोरेन अलग ही रह रही हैं। सेक्टर थ्री के एफ टाइप क्वार्टर में वो रह रही हैं। गुरुजी से मिलने वो जरूर जाती हैं। अभी भी जब सरकार बनी चंपाई सोरेन की, तो उम्मीद थी सीता सोरेन को उनको पद मिलेगा, लेकिन उनको जगह नहीं देके पहली मर्तबा चुनाव जीत करके आए गुरुजी के सबसे छोटे पुत्र बसंत सोरेन को मंत्रिमंडल में जगह दी गई। तो इसके बाद से और ये चीजें आग में घी डालने का काम किया है। और यही वजह है कि सीता सोरेन जो है सो प्रतिवाद में उतर गई, विरोध में उतर आई और स्थिति आपने देखा। अब इसका परिणाम क्या होने जा रहा है? देखिए, सीता सोरेन एक विधायक है, गुरुजी की पुत्रवधू हैं, तो इसके इनके आने से भाजपा उत्साहित इतनी क्यों है? क्या झारखंड मुक्ति मोर्चा को सही मायने में करारा झटका लगा है? यह भी एक सवाल खड़ा होता है। और इसमें अगर आप देखेंगे तो संथाल परगना एक ऐसा गढ़ है झारखंड मुक्ति मोर्चा का, जो गुरु के गुरु जी का तैयार किया हुआ गढ़ है। उस गढ़ में भाजपा को हमेशा से मशक्कत करनी पड़ी है सीटें निकालने के लिए।
और मोदी जी के वेब में, प्रधानमंत्री NARENDRA MODI के वेब में 2019 में भी भले ही गुरुजी दुमका सीट हार गए, लेकिन संथाल परगना में क्लीन स्वीप भाजपा नहीं कर पाई। लेकिन जैसे ही दूसरा चुनाव होता है, 2019 में विधानसभा का चुनाव होता है, तो संथाल की जनता ने फिर से भरोसा, सबसे ज्यादा भरोसा जताया तो झारखंड मुक्ति मोर्चा के ही ऊपर। तो ये स्थिति जो बन रही है, इसमें जामा विधायक सीता सोरेन के इस्तीफे के बाद, भाजपा में शामिल होने के बाद क्या गणित बैठेगा। अभी एक बातें लगातार कही जा रही थी, जब KALPANA SOREN गिरिडीह की सभा में शामिल हुई और वहां जाकर जब उनके आंसू छलके तो मीडिया में ये बातें आई, कल्पना की आंसू क्या गुल खिलाएगी। अब यही चीज कहा जाएगा जब सीता सोरेन जाएंगी और जब इनके आंसू निकलेंगे अपने दिवंगत पति के नाम पर, जो चीजें इन्होंने पत्र में लिखा है, जो बातें इन्होंने मीडिया के समक्ष पिछले 2-3 महीने से कहते आ रही हैं, या यूं कहें कि पिछले जो 2019 में सरकार बनी है उसके बाद से लगातार मौके को मौके वो कहती आ रही हैं, क्या उसके बाद ये चीजें सहानुभूति भर से सहानुभूति तो नहीं हो जाएगी संथाल में? और गुरुजी के परिवार का बिखराव का नतीजा कहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा के खिलाफ तो नहीं आएगा? संथाल परगना में अगर गुरुजी के बाद सबसे ज्यादा किसी नेता का वैल्यू है, किसी नेता को लोग मानते हैं आज भी, भले ही दुर्गा सोरेन नहीं रहे, लेकिन आज भी उनके नाम को उनको बहुत लोग चाहते हैं, वहां के लोग आज भी मानते हैं। और सीता सोरेन उनकी पत्नी है और सीता सोरेन को इसका लाभ मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब जो बातें आ रही हैं कि HEMANT SOREN चुनाव लड़ेंगे दुमका से, तो दुमका से चुनाव लड़ेंगे तो इसका क्या परिणाम होगा अब की स्थिति में? तो अब की स्थिति में एक चीजें जो बातें सामने आ रही है कि हो सकता है भारतीय जनता पार्टी दुमका कैंडिडेट को अब चेंज कर ले। सुनील सोरेन के नाम की घोषणा कर दी गई है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, लेकिन सीता सोरेन के शामिल होने के बाद ये बातें बहुत जोरों पर आ रही है, सामने आ रही है कि इस सीट पर जो है सो कैंडिडेट चेंज भी किया जा सकता है। और कैंडिडेट कोई बड़ी बात नहीं है कि भाभी वर्सेस देवर हो जाए वहां पर या भतीजी वर्सेस चाचा हो जाए, ये भी संभावनाएं प्रबल दिख रही हैं। दूसरी ओर आप देखिए, संथाल परगना के कद्दावर नेता हैं लोबिन हेम्ब्रम, झारखंड मुक्ति मोर्चा के, गुरुजी के समय से ही लगातार वो हैं, वो भी इस पार्टी से नाराज चल रहे हैं। और राजमहल के विधायक जो सांसद जो हैं विजय हांसदा, उनको हराने के में कोई कसर छोड़ने की बात नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं उसको किसी भी हालत में वो चुनाव विजय हांसदा को हराएंगे।
यानी संथाल में अब एक नहीं दो कील झारखंड मुक्ति मोर्चा के पैबंद में लग चुकी है। अब इस कील का इलाज क्या होगा, इस कील को किस तरह से झारखंड मुक्ति मोर्चा इलाज करेगी इस कील का, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन हंसी तो तब आती है जब इतने बड़े क्रम के बाद भी झारखंड मुक्ति मोर्चा के द्वारा जो बयान दिया जाता है इस मुद्दे पर, और ये कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी के, अगर आप देखेंगे भारतीय जनता पार्टी में तो उनके अपने कार्यकर्ताओं से ज़्यादा दूसरे पार्टी के लोग शामिल हो गए हैं और वैसे ही लोग शामिल हुए हैं जिस पर ईडी, सीबीआई, अन्य सरकार केंद्रीय एजेंसियों की जांच चल रही है। वैसे लोगों को मुख्यमंत्री भी बना दिया जाता है, वैसे लोगों को डिप्टी सीएम भी बना दिया जाता है। ये बातें कही जा रही है, लेकिन ये नहीं कही जा रही है कि आखिर वजह क्या हुई सीता सोरेन को। और सीता सोरेन अचानक से तो नहीं गई, सीता सोरेन इससे पहले कई मर्तबा बोल चुकी है, तो आखिर उसकी बातों को झारखंड मुक्ति मोर्चा ने नजरअंदाज क्यों किया, इसका जवाब झारखंड मुक्ति मोर्चा के पास नहीं है। बहरहाल आज के विशेष में इतना ही। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Live7.